Hello friends, welcome to my channel. आज हम एंकल लेंथ फिटिंग वाली पैंट बनाएंगे। तो बहुत ही आसानी से मैंने इस वीडियो में बताया है कि बेल्ट को किस तरह से फोल्ड करना है। तो इसके लिए हमने दो मीटर फैब्रिक लिया है और सबसे पहले हम फ्रंट का पार्ट कट करेंगे। तो इसके लिए हमने फैब्रिक को डबल में रखा है। अब यहाँ से हम दो इंच इलास्टिक के लिए मार्क करेंगे और स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करेंगे। उसके बाद हम यहाँ से लेंथ लेंगे। तो रेडी लेंथ है थर्टी सिक्स इंच, उसमें हम दो इंच फोल्डिंग का लेंगे तो थर्टी एट इंच पे हम निशान लगा लेंगे। अब यहाँ पर भी हम स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करेंगे। अब यहाँ पर हम कमर के लिए निशान लगाएंगे। तो कमर के लिए हमें हिप का fourth part plus two inch margin लेना है। तो हिप है थर्टी सिक्स इंच, उसको फोर से डिवाइड करेंगे तो वो आ जाता है nine inch plus two inch margin लेंगे तो वो आ जाता है इलेवन इंच। तो यहाँ पर मार्जिन और लूजिंग दोनों है। अब यहाँ से नीचे की तरफ हम आसन लेंगे तो आसन के लिए भी हिप का fourth part plus two inch margin लेना है, लूजिंग लेना है। तो हिप है थर्टी सिक्स इंच, उसको फोर से डिवाइड करेंगे तो वो आ जाता है nine inch plus two inch margin लेंगे तो वो आ गया इलेवन इंच। तो यहाँ पर आसन आ गया इलेवन इंच का। सभी साइज़ के लिए फॉर्मूला सेम ही है। अब यहाँ पर हम स्ट्रेट लाइन ड्रा करेंगे। इस लाइन को ऊपर एक्सटेंड कर देना है। अब यहाँ से हम दो इंच पे मार्क करेंगे और इस तरह से आसन की गोलाई का शेप देंगे। अब यहाँ पर हम बॉटम लेंगे तो बॉटम के लिए सबसे पहले हम इसका सेंटर निकालेंगे। तो इसका सेंटर है सिक्स पॉइंट फाइव इंच। तो यही निशान हम नीचे की तरफ भी लगा लेंगे सिक्स पॉइंट फाइव इंच का। अभी यहाँ पर हमें बॉटम लेना है इसके दोनों साइड में। तो बॉटम लेंगे हम सिक्स इंच का, तो तीन इंच इस तरफ लेंगे और तीन इंच इस तरफ लेंगे। इस तरह से हम सिक्स इंच का बॉटम लेंगे। अभी नीचे भी इसको एक्सटेंड करेंगे। अभी इसको हम यहाँ पर इसके सामने निशान लगा के जोड़ेंगे और इसको हम यहाँ पर जोड़ेंगे। तो इसको जोड़ने के लिए ये हमने कर्व स्केल ली है। तो ये स्केल अगर आपको ख़रीदनी है तो अमेज़ोन पे बहुत ही इजीली मिल जाएगी। तो अभी हम इसकी कटिंग करेंगे।
तो ये फ्रंट पार्ट के दो पीस है, अभी फ्रंट पार्ट को साइड में रखेंगे। और बैक पार्ट के लिए हमें फिर से फैब्रिक को डबल में ही रखना है। तो देखिए इस तरह से हमने फैब्रिक को डबल में रखा है। अभी फ्रंट पार्ट लेंगे और इसके ऊपर रखेंगे। तो ऊपर से दो इंच छोड़ के ही हमें इसे रखना है। उसके बाद ये वाली साइड में हम कोई चेंज नहीं करेंगे तो ये वाली साइड हम ऐसे ही मार्क कर लेंगे। बॉटम में भी चेंज नहीं करना है तो बॉटम को भी स्ट्रेट मार्क कर देना है। अभी ये जो आसन वाली साइड है, यहाँ से हम दो इंच बढ़ाएँगे बैक पार्ट के लिए। पूरा ऊपर तक आसन वाली साइड से हम दो दो इंच बढ़ाते जाएँगे। यहाँ पे स्ट्रेट लाइन ड्रा करेंगे और बैक के आसन का शेप देंगे। अब यहाँ से हमें इसको नहीं बढ़ाना है तो यहाँ से इतना ही रहेगा। तो यहाँ पर हम इसको तिरछा जोड़ देंगे। तो यहाँ पर देखिए हमने बैक पार्ट में चेंज किया है। यहाँ पर ऊपर की तरफ़ दो इंच बढ़ाया है और आसन की साइड में भी दो इंच बढ़ा दिया है। इससे ये पैंट पहनने में कंफर्टेबल रहता है और उठने बैठने में भी कंफर्टेबल रहता है। अब यहाँ पर बॉटम में हम डेढ़ इंच एक्स्ट्रा बढ़ा लेंगे, ये बढ़ाना ज़रूरी है, नहीं तो आपका यहाँ पर बॉटम साइज़ कम हो जाएगा। अब इसको हम यहाँ पर जोड़ेंगे। तो बैक पार्ट की मार्किंग हो गई है, अब हम इसकी कटिंग करेंगे। तो देखिए इस तरह से हमने पैंट की कटिंग कर ली है। तो ये दो पीस है बैक पार्ट के। अभी दोनों पार्ट्स की सीधी साइड हमें अंदर की तरफ़ रख लेनी है। उसके बाद हमें आसन में सिलाई लगा देनी है। तो हमने आसन में सिलाई लगा दी है। अब हम इसको ओपन करके रखेंगे। अब हम इसके ऊपर फ्रंट का पार्ट भी उल्टा रख देंगे। दोनों पार्ट्स की सीधी साइड हमें अंदर की तरफ़ रखनी है।
अब यहाँ पर हमें सबसे पहले सेंटर में सिलाई लगानी है तो इस तरह से हम सेंटर में सबसे पहले स्टिच करेंगे। तो हमने सेंटर में स्टिच कर लिया है, उसके बाद हमें बॉटम को फोल्ड करना है। तो स्टेप बाय स्टेप इसको स्टिच करना है, जिससे कि बहुत ही इजीली स्टिच हो जाएगा पैंट। तो देखिए इस तरह से हमने बॉटम को भी फोल्ड कर दिया है दोनों साइड में। अभी हमें साइड्स को स्टिच करना है। तो साइड में देखिए फ्रंट पार्ट छोटा है और बैक का पार्ट बड़ा है, तो हमें इन दोनों की किनारियों को इस तरह से मिला लेना है। सिर्फ हमें किनारियों को मिला लेना है। उसके बाद साइड से हम थोड़ा सा स्लिट रखेंगे। तो यहाँ पर हम दो इंच पे मार्क करेंगे, दो इंच का स्लिट रखेंगे। उसके बाद यहाँ से यहाँ तक स्टिच करेंगे। इतना पार्ट हम ओपन रखेंगे स्लिट के लिए। सेम इसी तरह से दूसरे साइड में भी जब स्टिच करेंगे तो दोनों की किनारियों को इस तरह से मिला लेंगे। और यहाँ पर भी हम दो इंच पे मार्क करेंगे और इसे स्टिच करेंगे और दो इंच का ओपन रखेंगे। तो इस तरह से हमने दोनों साइड्स को स्टिच कर लिया है। अब यहाँ पे जो हम हमने ओपन रखा है, बाद में इसको हम इस तरह से फोल्ड करके हैंड स्टिच कर लेंगे तो फिनिशिंग अच्छी आएगी। इस तरफ भी हम बाद में इस तरह से फोल्ड करके हैंड स्टिच करेंगे। अभी हम बेल्ट रेडी करेंगे। तो अभी हम बेल्ट को फोल्ड करेंगे। इस तरह से पहले हाफ इंच का फोल्ड करना है, उसके बाद डेढ़ इंच का फोल्ड करना है। तो शुरुआत हम आगे के पार्ट से करेंगे। तो यहाँ पे देखिए बैक पार्ट में झोल ना आए, इसके लिए हम यहाँ पर छोटी-छोटी प्लेट्स डाल देंगे बैक पार्ट के सेंटर में और उसके बाद इसको स्टिच करेंगे। तो इस तरह से हमने बेल्ट को स्टिच कर लिया है। यहाँ पे थोड़ा सा ओपन रखा है, इसमें से इलास्टिक डालेंगे। तो ये हमने इलास्टिक लिया है और इलास्टिक की लेंथ हमने ली है ट्वेंटी सेवन इंच। जितना आपका कमर है उससे तीन इंच माइनस करके लेना है। तो यहाँ पर कमर है तीस इंच, उसमें से हम तीन इंच माइनस करेंगे तो वो आ गया ट्वेंटी सेवन इंच। तो इस तरह से इलास्टिक का मेजरमेंट ले लेना है।
अभी हमने एक सेफ्टी पिन लिया है तो पिन को यहाँ पर लगाएँगे और इलास्टिक को हम इसके अंदर पास करेंगे। तो एक साइड से डालना है और दूसरी साइड से इलास्टिक को बाहर निकाल लेना है। और उसके बाद इलास्टिक को ओवरलैप करके स्टिच करेंगे। तो हमने इलास्टिक को स्टिच कर लिया है, अभी इलास्टिक को हमें इस तरह से अंदर कर लेना है और जो हमने ओपन रखा है इसको स्टिच करना है। तो हमने स्टिच कर लिया है, अभी इसको खींचते हुए हम पूरे राउंड में सिलाई लगा देंगे, जिससे कि इलास्टिक पलटेगा नहीं। तो इस तरह से इलास्टिक लग गया है पैंट में।